बारिश का मौसम चल रहा है और बजार में बहुत ही अच्छे कुंद्रू आ रहे हैं तो इस तरह का से आप भी अगर अपने गर में कुंद्रू की सबजी बनाएंगे तो नहीं खाने वाले भी मांग मांग के खाएंगे और सभी आपकी तारीफ करेंगे हेलो दोस्तों आप तीन बार पानी में अच्छे से वाश कर लिया है और चले अब हम इसे कट कर लेंगे कुंद्रू को हम इस तरह आगे और पीछे का पार्ट करके हम इसे बीच से इस तरह कट लगा लेंगे और इसी तरह हम सारे कुंद्रू को आगे और पीछे से कट करके बीच से कट लगा ल कहते हैं, मुझे comments करके जरूर बताएं और यह देखे, यहाँ मैंने सारे कुंद्रु को अच्छे से cut कर लिया है और अब हम चार medium sideways की आलू लेंगे आलू को इस तरह पिलर से छील लेंगे या इसका कभर निकाल लेंगे और यह देखे, यहाँ मैंने सभी आलू को अच्छे से छील के धो लिया है और अब हम इसे इस तरह लंबे टुकड़ों में दो कट लगा लेंगे और ये देखिए यहां मैंने आलू और कुंदुरू को काट कर एक प्लेट में निकाल लिया है और चलिए अब हम कुंदुरू का सबजी बना लेंगे सबजी बनाने के लिए कढ़ाई को हाई फ्लेम पे गरम होने देंगे और कढ़ाई में चार चम्मच तेल डालेंगे और तेल को भी गरम होने देंगे तेल गरम हो गया है हम इसमें कटे हुए आलू डालेंगे आलू डालकर हम इसे मिला लेंगे और गैस का फ्लेम मेडियम कर लेंगे मेडियम फ्लेम पे आलू में सुनहरा कलर आने तक या गोल्डन कलर आने तक हम इसे फ्राइ कर लेंगे अगर आपको आलू नहीं पसंद या नहीं डालना है तो आप आलू को skip भी कर सकते हैं और ये देखिए आलू में सुनहरा कलर आ गिया है और अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे और बचे हुए सेम तेल में ही हम कुंदरू डालेंगे कुंदरू डाल कर गैस का फ्लेम हाई कर लेंगे और हाई फ्लेम पे हम इसे चलाते हुए कुंदरू को सुनहरा कलर या गोल्डन कलर आने तक हम इसे भी भून लेंगे कुंदरू भूनते हुए दो मिनट हो गया है और ये देखिए कुंदरू का कलर भी चेंज हो गया है बचे हुए सेम तेल में ही हम आधा चमत जीरा डालेंगे जीरा को आइल में क्रैक होने देंगे और ये दिखिए यहाँ मैंने एक मीडियम साइज के प्याज को कद्दू कसलिया है और अब हम इसे तेल में डालेंगे आप प्याज को महीन या बारी काट कर या ग्राइंड करके भी डाल सकते हैं प्याज को मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए एक मिनट के लिए भून लेंगे प्याज भून गया है हम इसमें हाफ चमच अदरक लैसून का पेश टालेंगे पेश डाल कर हम इसे भी चलाते हुए मेडियम फ्लेम पे एक मिनट के लिए भून लेंगे प्याज अदरक लैसून हमारा भून गया है और अब हम इसमें मसाले डालेंगे हाफ चमच या स्वाद अनुसार नमक डालेंगे आधा चमच हल्दी पौडर डालेंगे एक चमच धनिया पौडर डालेंगे तीखा के लिए एक चोथाई चमच लाल मिर्श पौडर डालेंगे आप तीखा अपने इसाब से कम्या ज़्यादा कर सकते हैं और हाफ चमच कासमेरी लाल मिर्श पौडर डालेंगे ये ओप्सनल है मसालो को चलाते हुए मेडियम फ्लेम पे एक मिनट के लिए भून लेंगे मसालो को भूनते हुए एक मिनट हो गया और ये देखे मसाले हमारे अच्छे से भून गया है और ये कड़ाई भी छोड़ रहा है और इस टाइम पे हम इसमें एक कद्दू कस्किया टमाटर एट करेंगे यहां मैंने टमाटर को अच्छे से ग्रेट कर लिया है टमाटर डाल कर हम इसे भी मिलाते हुए मीडियम फ्लेम पे हम एक से डेड़ मिनट के लिए भून लेंगे जिससे टमाटर मसालो के साथ अच्छे से भून जाएगा और यह देखिए टमाटर मसालों के साथ अच्छे से भून गया है और यह कड़ाई भी छोड़ा है और इस टाइम पे हम इसमें फ्राइ किये हुए कुंदरू और आलू डालेंगे या एड़ करेंगे डाल कर गैस का फ्लेम हाइ कर लेंगे और हाइ फ्लेम पे हम इसे इस तरह चलाते हुए एक मिनट के लिए फून लेंगे या मिला लेंगे मसालो के साथ दोस्तों आपको मेरी रेसेपी और वीडियो अच्छी और हेलफूल लगरी हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और यहां हमने कुंद्रू को अच्छे से मसालो के साथ मिला लिया है और गैस का फ्लेम मेडियम कर देंगे और medium flame पे ढखक कर हम इसे 5 मिनट के लिए पकने देंगे 5 मिनट हो गये हैं और अब हम सब्जी को चेक कर लेंगे यह देखिए सब्जी हमारे मसालों के साथ अच्छे से मिल गया है और सब्जी में मसालों का flavor भी आ गया है हम इसे इस तरह चेक करेंगे सबजी हमारे अभी पकी नहीं है हम इसमें एक कप पानी डालेंगे पानी डालकर एक पर फिर सबजीयों को अच्छे से चलाते हुए मिला लेंगे और ये देखें पानी में उबाल आ रहा है हम इस टैम पे इसे कवर करके या धग कर 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पकने देंगे 10 मिनट हो गया है और ये देखें सबजी का पानी सूख गया है हम इसे मिला लेंगे और सबजी को चिक कर लेंगे सबजी हमारे अच्छे से साफ्ट हो गई है हम इसमें हाफ चमच गरम मसाला डालेंगे करम मसाला डाल कर हम इसे एक बार फिर से मिला लेंगे सबजी को मीडियम फ्लेम पे ढग कर दो मिनट के लिए और पकने देंगे जिससे करम मसाला का फ्लेवर सबजी में अच्छे से मिक्स हो जाएगा दो मिनट हो गया है और ये देखे सबजी हमारा अच्छे से बन के तयार हो गया है और चली अब हम इससे सर्प कर लेते हैं कुंदरू की सबजी को आप दाल चावल पूरी पराठा चपाती किसी के भी साथ खाएं ये खाने में बहुत ही टेश्टी और स्वादिश्ट होता है सिंपल सी कुंदरू को आप इस तरीके से घर में जरूर बना के देखें सब ही आप से मांग मांग के खाएंगे और आपकी तारीफ करेंगे आपको मेरी वीडियो अच्छी और हलफू लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अपने एक्सपिरिंस मेरे साथ जरूर शेयर करें